Hello friends, welcome to Veena Agarwal kitchen. आज हम बनाएंगे एट प्लस मंथ बच्चों के लिए बहुत ही आसान, टेस्टी और हेल्दी रेसिपी। इस रेसिपी में हमने दो ऐसे इंग्रेडिएंट्स का यूज़ किया है जो बच्चों के वज़न और ताकत बढ़ाने के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। यह रेसिपी कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन से भरपूर है, जो बच्चों का वजन और ताकत बहुत जल्दी से बढ़ाता है। तो आइए बनाना शुरू करते हैं।
इन्हें बनाने के लिए मैंने पांच छोटे आलू लिए हैं जो कि लगभग 250 ग्राम हैं। अब इन आलूओं का छिलका निकाल देंगे और छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। आलूओं को हमें ज़्यादा बड़ा नहीं रखना है।
इसे आप बच्चों के लिए दो से तीन बार यूज़ कर सकते हैं।
अब एक स्टील के बर्तन में इन आलूओं को डाल देंगे और एक गिलास के करीब पानी ऐड करेंगे और इन आलूओं को ढककर आठ से दस मिनट के लिए पकाएंगे, जब तक कि आलू पूरी तरीके से पक ना जाएं। आप देख सकते हैं आलू अच्छे से पक चुके हैं। अब इन आलूओं को छान लेंगे और इनका पानी निकाल देंगे। अब एक बोल में हम आधे आलूओं को अच्छे से मैश कर लेंगे।
इसके लिए एक चम्मच गाय के घी को गर्म कर लिया है।
अब इसमें मैश किए हुए आलूओं को दो से तीन मिनट के लिए भूनेंगे। जैसे ही आलू भुन जाएंगे इसमें ऐड करेंगे एक गिलास या 300 सौ एम एल के करीब दूध और इसे दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से पकाएंगे। आप इसकी कंसिस्टेंसी को अपने बच्चे की एज के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। अगर आपका बच्चा दो साल से छोटा है तो आप इसे लिक्विड रखें, अगर दो साल से बड़ा है तो आप थोड़ा सा थिक रख सकते हैं। अब हम इसमें एक चम्मच से भी कम चीनी ऐड करेंगे और पकाएंगे।
लास्ट में हम इसमें वन फोर्थ स्पून के करीब ड्राई फ्रूट पाउडर ऐड करेंगे, जिसकी रेसिपी की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है या आप इस वीडियो के एंड में देख सकते हैं। हमारी आलू की खीर बनके तैयार है। इसे आप बच्चे को खिलाएं, वह बहुत ही स्वाद लेके खाएगा।
अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। बेल आइकन को भी प्रेस करिए जिससे कि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहें।